neena's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और कम समय में बनने वाली mushroom makhana ki sabji. जब आपको mushroom ki sabji बनानी हो तो आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले मशरूम को अच्छे से धो लेंगे। उसके लिए एक बोल में तीन कप पानी डालेंगे और वन टीस्पून नमक डालेंगे। फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ एक पैकेट बटन मशरूम लिया है। आप अपना कोई फेवरेट टाइप का मशरूम यूज़ कर सकते हैं। अब मशरूम को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। जब मशरूम क्लीन हो जाए तो इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम मशरूम को चार भागों में वन बाय वन कट कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। यहाँ पर किसी किसी मशरूम के एंड में कालापन आ गया है तो उसे हम कट करके अलग कर देंगे। सारे मशरूम कट कर लिए हैं। अब इसे हम अलग से प्लेट में रख देंगे। मैंने यहाँ पहले से ही पानी को उबलने दे दिया था। अब हम मशरूम को डालेंगे और एक से दो मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। एक मिनट बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और मशरूम को स्ट्रेन कर लेंगे। मशरूम हाफ कुक हो चुका है। अब ये रेसिपी में डालने के लिए रेडी है। टमाटर, काजू और प्याज का पेस्ट बनाने के लिए हम एक कढ़ाई लेंगे और गैस ऑन करेंगे। इसमें दो कप टमाटर, वन कप प्याज और टू टेबलस्पून काजू डालेंगे। फिर वन वन फोर्थ कप पानी डालकर दस मिनट तक ढककर पकाएंगे। बीच बीच में ढक्कन खोलकर कलछी से लगातार चलाते रहेंगे। देखिए ये पक चुका है। इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम तब तक काजू और मखाना को रोस्ट कर लेते हैं। तो हम एक पैन लेंगे और दो टेबलस्पून घी डालेंगे। घी गर्म होने पर हम डेढ़ कप मखाना डालकर इसे दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। मखाना रोस्ट हो चुका है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब उसी पैन में वन एंड हाफ टेबल स्पून घी डालेंगे और वन फोर्थ कप काजू डालकर हल्का फ्राई कर लेंगे।
काजू सुनहरा हो चुका है, इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। टमाटर, प्याज और काजू का मिक्सचर ठंडा हो चुका है, अब इसे हम मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। चलिए अब सारे मसाले रेडी हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे। दो टेबल स्पून घी डालेंगे। घी गर्म होने पर दो छोटा टुकड़ा दालचीनी, दो इलायची और चार लौंग डालकर हल्का फ्राई करेंगे। यहाँ पर हम दो तेज पत्ता भी डालेंगे। अब टमाटर, प्याज और काजू का पेस्ट डालेंगे और कढ़ाई को ढक देंगे। इसे हम 10-15 मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में ढक्कन हटाकर हम मसाले को कलसी से चलाते रहेंगे। 10-15 मिनट बाद पेस्ट थोड़ा पक भी गया है और थोड़ा थिक भी हो चुका है। फिर हम दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो लाल मिर्च की क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। अब हम रोस्टेड काजू, रोस्टेड मखाना और बॉइल्ड मशरूम डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम दो तीन हरी मिर्च डालकर हल्का कलची चलाएँगे। इसके बाद एक कप पानी डालकर एक दो मिनट तक पकाएँगे। ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो लीजिए, मशरूम मखाने की सब्जी बनकर तैयार है। चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। मशरूम हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। मशरूम विटामिन डी का भी एक अच्छा स्रोत है। ये शुगर पेशेंट के लिए भी लाभदायक होता है। तो आप अपने डाइट में मशरूम को कभी-कभी ज़रूर शामिल कीजिए। आप चाहे तो सर्व करते समय रोस्टेड मखाने से गार्निश कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे।